है नवस्कार दोस्तों मैं आजेकमार सिंग एक बर फिर आपके सामने उपस्तित हूं पर हैंडवास का डेमो लेकर हम दिखेंगे और ये दूसरा ये पतशन जली करेंड वाश है चलिए इस डेमो दिखाने के लिए हमको क्या के मत चीच चाहिए रही उसे में नमक्रास को缸्क करता है और पानी शेया और शिसक ग्लास तेनों में धोरा धोरा पानी ढालते हैं करें ते तो तिरों किलासों हमने पानी डाल लिया फिर इसमें हम तीन तीन चम्मज नमक डाल लेंगे यह नमक दिखाता है सोडियम हमारे सरीर से सोडियम निकलता है इसलिए इसको लिया गया है डेमो के रूप में क्योंकि सरीर से जब सोडियम निकलता है तो उसको किस तरह केमकल का जो है अगर ज्यादे होगा तो हम अगर हाथ को धूल लेंगे अधूलने के बाद विस पर जिमकल हलका सा लगा रहेंगा तो उसके खाने के मदल से अंदर पेट में जाएगा और नुक्सान काएगा इसलिए नमक को लिए हैं देगों के रूप में हम तीनों इसको भोल लेते हैं पाले नमक को कादेशिक तीनों सब्रेशा भोल लेते हैं क्या है क्या हुआ है क्या है तीनों विस प्रिफखन प्रिफ़ लगवा घोल चुगा है और यह तीनों में हम देखते हैं एक एक करके लगवा एक समच हम इसको डालते हैं यह पतंजली हमने डाल दिया यह हम लाइव डाल ले हैं एक समच हम डाल ले हैं यह हम डाल ले हैं डेट मैक्स अब इसको हम सबको मिला देते हैं करके हम डाल ले हैं मिला दिये अब एक बार हम थोड़ा सा थोड़े देर के लिए छोड़ते हैं और देखते हैं कि यह क्या प्रभाव पड़ा इस पर है यह कि किसमें केमिकल का मात्रा ज्याद है जिसमें केमिकल का मात्रा ज्याद होगा उसका रियक्शन ज्याद होगा और हम अभी देखेंगे क कैसे ही यह प्लास्टिक के रूप में परिवर्टित हो गया है जो कि हम हाथ धोते हैं तो हाथ धोने के बाद भी जब थोड़ा सा जो लगा रहेगा अंदर जाएगा तो काफी नुक्सान करेगा आइए हम देखते हैं कि नजारा क्या बदला है हम सबसे पहले आर्सीय मौले को देखते हैं यह आप देखें कोई कुछ भी इसमें हलका सा केमिकल दिख रहा है आपको बिल्कुल हलका सा दिख रहा है कोई भी इसमें जमाव नहीं है आप देख रहे हैं तनिक भी जमाव इसमें नहीं हुआ है तनिक भी जमाओ इसमें नहीं है आईए हम दूसरे यह रहा आर्शियम का डेट मैक्स आईए हम देखते हैं यह लाइफ बॉय लाइफ बॉय करना जारा देखिए यह क्या हो चुका है प्लास्टिक जबं गया है दोसरा हम आते हैं जो नामी है पतंजली इसमें डेखते आप से छूक के देखिए प्लास्टिक इतम प्लास्टिक हो गया सोचिए हमारे हाथ को धुलने के बाद थोड़ा भी बचेगा वह अंदर जाएगत क्या हासर होगा आप देखिए प्लास्टिक एक बार और फिर देखिए यह है पतंजली फिर यह देखिए आपका यह नहीं बस नामिनल हलका सा इसमें थोड़ा बस हलका सा गाडा हुआ है पाकी और आप देखिए कहीं नहीं है यह रहा आर्सीम के हैंडवास का डेव इसलिए मैं कहता हूं कि आर्सीम का जो प्रोड़क्ट है हंडेड प्रसेंट हेल्थ फ्रेंडली है यह यह रेट इंडियन और क्वाल्टी इंटरनेशनल यह है आर्सीम धन्यवाद जैर्सीम